नमस्कार, अभी आप देख रहे हैं दैनिक लाइव न्यूस 24 महुआ बजार में लॉकडाउन के उल रही धज्चियां, वहन मालिक एवं दुकानदार मस्त वही पुलिस प्रशासन सुस्त वैशाली जिले के अंदर जहां एक तरफ कोरोना के संक्रमंड से लोग उबड़े भी नहीं कि ब्लेक फंगस ने पैर पसारना शुरू कर दिया इसके बाद भी लोगों में कोई सजगता नहीं देख रही साथी पुलिस एवं प्रखन प्रशासन सुस्त देख रही है जी हाँ खबर जिले के महुआ अनुमंडल बजार क्षेत्र से है जहां एक तरफ तो नगर कार्यपालक पदादिकारी रवी शंकर प्रसाद एवं महुआ थाना अध्यक्ष कृष्णन नंदन जा दल बल के साथ लगातार दुकाने सील कर रहे हैं फ्लैग मार्च कर रहे हैं इसके बाद भी लोगों के बीच प्रशासनिक कार्रवाई को लेकर कोई दर नहीं देखा जा रहा है वाक्या आज 21 माई 2021 को लगभग से 11 बजे दिन का है जहां महुआ बजार में थाना चौक से लेकर महुआ गांधी चौक, समस्ति पुर रोड, मुजफर पुर रोड, गोला रोड में वाहनों की काफी बीर देखी गई रुक रुक के जाम लगते रहे वही कुछ दुकाने खुली भी देखी गई जबकि महुआ नगर परिशत क्षेत्र होने के वज़े से लॉक डाउन ने अमावली में यहां की दुकाने सुबह 6 बजे से लेकर 10 बजे तक की ही खुलने की अनुमती है इसके बाद भी दुकानदार सभी आराम से दुकान खुलते देख रहे हैं रिपोर्ट प्रभंजन कुमार मिश्रा वैशाली बिहार